हेलो फ्रेंड्स, मैं Nitesh Gupta exam trend channel से आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं history special के पार्ट 25 के बारे में, ठीक है। तो ये हमारा कौन सा पार्ट है? यह हमारा history special का 25वां पार्ट है। दोस्तों इसके पहले कुल 24 पार्ट आ चुके हैं, जो कोई भी उनको ना देखा हो तो उसको देख ले, ठीक है। और लगभग अब हम लोग जो है प्राचीन हिस्ट्री जो है समाप्त करने वाले हैं, ठीक है। और अब इसके बाद हम लोग का शुरू होने वाला है मध्यकाल, ठीक है। तो फिलहाल यह भी मध्यकाल से ही है, लेकिन जो है मध्यकाल पूरी तरह से नहीं है, मध्यकाल का थोड़ा सा स्टार्टिंग पीरियड है, ठीक है। अभी हम लोग मध्यकाल में पूरी तरह से एंट्री लेंगे तो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। अभी दो पार्ट आएगा हमारा पूर्व मध्यकाल से, ठीक है। तो यह टॉपिक का नाम क्या है हमारे आज का? पूर्व मध्यकाल, ठीक है, 800 से 1200 ईस्वी तक, ठीक है। पूर्व मध्यकाल ये हमारे टॉपिक का नाम है। और दोस्तों ये हमारा कौन सा पार्ट होगा? तो पार्ट ए होगा, ठीक है, पार्ट ए। और इसके बाद हमारा पार्ट बी आएगा इसी का, पूर्व मध्यकाल का, ठीक है। और उसके बाद हम लोग पूरी तरह से मध्यकालीन स्टार्ट करेंगे। तो आइए देखते हैं आज का हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है, कौन सा, आ, कौन शासक पृथ्वीराज चौहान के नाम से प्रसिद्ध है? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो दोस्तों पृथ्वीराज तृतीय जो थे यह पृथ्वीराज चौहान के नाम से प्रसिद्ध थे, ठीक है। तो बहुत लोग इस क्वेश्चन में बहुत सिंपल है, लेकिन बहुत लोग कंफ्यूज जाते हैं कि जो है पृथ्वीराज प्रथम थे कि द्वितीय थे, तृतीय थे। और ज़्यादातर करके लोग यही जानते हैं कि पृथ्वीराज चौहान जो है वह पृथ्वीराज प्रथम थे, लेकिन जो है पृथ्वीराज चौहान किसको कहा जाता था? तो पृथ्वीराज तृतीय को कहा जाता था, ठीक है। आज इनके बारे में जानते हैं। अजमेर का शासक पृथ्वीराज तृतीय 1177 से 1192 ईस्वी, ठीक है। अजमेर का शासक पृथ्वीराज तृतीय ही पृथ्वीराज चौहान के नाम से प्रसिद्ध थे, ठीक है। किसके नाम से प्रसिद्ध थे? तो पृथ्वीराज चौहान के नाम से प्रसिद्ध थे, जिसने 1191 ईस्वी में तराइन के प्रथम युद्ध, ठीक है, कौन सा युद्ध? तराइन के प्रथम युद्ध में मोहम्मद गोरी को पराजित किया था। किसको पराजित किया था? मोहम्मद गोरी को, ठीक है। लेकिन दोस्तों तराइन के द्वितीय युद्ध में जो है इनकी पराजय हो जाती है, ठीक है, पृथ्वीराज चौहान की। वह द्वितीय का पहला जो है ग्यारह सौ इक्यानवे में हुआ था तराइन का प्रथम युद्ध, और जो दूसरा युद्ध हुआ वह कब हुआ? तो ग्यारह सौ बानवे में हुआ, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ को याद कर लीजिएगा, हमेशा यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, अगला क्वेश्चन है, ताम्रपत्र के लेख दर्शाते हैं कि प्राचीन काल में बिहार के राजाओं का संपर्क था, ठीक है। तो किससे संपर्क था दोस्तों? जावा सुमात्रा से, ठीक है। किससे संपर्क था? जावा सुमात्रा से। पालवंशी शासक देवपाल बौद्ध मतानुयायी था। क्या था? तो बौद्ध धर्म को मानता था, ठीक है।
जो देवपाल था, पालवंशी शासक देवपाल जो है, यह बौद्ध धर्म को मानता था। लेखों में उसे परम सौगत कहा गया है। क्या कहा गया है? परम सौगत कहा गया है देवपाल को, ठीक है। और उसने जावा जावा के शैलेंद्र वंशी, किसको? जावा के शैलेंद्र वंशी शासक बालपुत्र देव के अनुरोध अनुरोध पर उसे नालंदा में एक बौद्ध विहार बनवाने के लिए पांच गांव दान में दिए थे। कितने गांव? तो दोस्तों पांच गांव दान में दिए थे, ठीक है। क्या बनवाने के लिए? नालंदा, ठीक है, बौद्ध विहार में। नेक्स्ट बात करते हैं, अगला क्वेश्चन है, गोविंद चंद्र गहड़ गहड़वाल की एक रानी कुमार देवी ने धर्म चक्र जिन विहार कहाँ बनवाया था? तो कहाँ बनवाया था दोस्तों? सारनाथ में बनवाया था, ठीक है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है यह, ठीक है। एक बार आया है, दोबारा तो उम्मीद कम है आने की, लेकिन फिर भी हम लोग पढ़ लेते हैं, ठीक है। क्योंकि हिस्ट्री जो है ना दोस्तों, सब कुछ पढ़ते चलना है, कुछ छोड़ना नहीं है यहाँ पे, क्योंकि अगर कुछ छोड़े तो फिर लॉस हो जाएगा, ठीक है। सब कुछ पढ़े रहोगे तभी सही आंसर टिक कर पाओगे एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, पृथ्वीराज रासो के लेखक कौन थे? तो दोस्तों पृथ्वीराज रासो के लेखक जो हैं चंद बरदाई थे, और यह क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुआ है, ठीक है। और बहुत से लोगों से, हर किसी को लगभग इसका आंसर आता होगा कि पृथ्वीराज रासो के लेखक जो है चंद बरदाई हैं, ठीक है। चौहान वंशी शासक पृथ्वीराज तृतीय, ठीक है, किसकी बात हो रही है? पृथ्वीराज तृतीय, जो कि पृथ्वीराज चौहान के नाम से जाने जाते हैं। तो चौहान वंशी शासक पृथ्वीराज तृतीय के दरबारी कवि चंद बरदाई, ठीक है, चंद बरदाई ने पृथ्वीराज रासो की रचना की है, ठीक है। किसकी? पृथ्वीराज रासो की रचना की है। इसमें चौहानों के, चौहानों को अग्निकुंड से उत्पन्न बताया गया है। कहाँ से उत्पन्न? अग्निकुंड से उत्पन्न बताया गया है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, पृथ्वीराज विजय का लेखक कौन है? जो है यहाँ पे पृथ्वीराज विजय एक पुस्तक का नाम है, ठीक है, और इसके लेखक कौन है? तो जयानक, ठीक है। कौन है दोस्तों? जयानक। जयानक जो है यह पृथ्वीराज विजय के लेखक जयानक हैं, ठीक है। किसके? तो दोस्तों पृथ्वीराज विजय के। यह क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है और दो बार आ चुका है, ठीक है। जो है पृथ्वीराज विजय के लेखक कौन है? जयानक हैं। और पृथ्वीराज रासो के लेखक चंद बरदाई हैं, ठीक है। अगर हम लोग पृथ्वीराज रासो की बात करें, अभी ऊपर हम लोग क्वेश्चन पढ़े हैं, और पृथ्वीराज रासो के लेखक कौन है? चंद बरदाई हैं, लेकिन पृथ्वीराज विजय के जयानक हैं, ठीक है। हमीर रासो के लेखक कौन है? सारंगदेव। यह भी क्वेश्चन आया हुआ एग्जाम में, ठीक है, एक बार रिपीटेड है। हमीर रासो के लेखक सारदेव हैं, ठीक है। कौन है दोस्तों? तो सारदेव हैं। और जगनीकृत परमाल रासो के आल्हा खंड से प्राप्त होता है। कहाँ से प्राप्त होता है? जगनीकृत यह क्वेश्चन भी जो है दो बार रिपीटेड है। जगनीकृत परमाल रासो के आल्हा खंड से प्राप्त होता है। पूछा गया है कि कहाँ से प्राप्त होता है या कहाँ होता है, तो आल्हा खंड में, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं अगला क्वेश्चन, किस राजपूत वंश ने आठवीं शताब्दी में दिलिका या दिल्ली शहर की स्थापना की थी? दोस्तों दिलिका या दिल्ली जो है या दिल्ली का ही नाम है, ठीक है। यहाँ पे दिल्ली का बात हो रहा है, आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। जो है पूछ रहा है किसने स्थापना की थी, तो दोस्तों तोमर वंश ने स्थापना की थी। कौन सी वंश ने? तोमर वंश ने, ठीक है। आठवीं शताब्दी में दिलिका, ठीक है, कहीं कहीं पे ढिलिका भी आएगा, ठीक है। तो ढिलिका, दिलिका, देहली, दिल्ली चारों एक ही चीज है। आठवीं शताब्दी में दिलिका, देहली शहर की स्थापना तोमर वंश के अनंगपाल ने की थी। किसने की थी? तोमर वंश के अनंगपाल ने की थी, ठीक है। चंद बरदाई की रचना पृथ्वीराज रासो में तोमर वंश के राजा अनंगपाल दिल्ली को दिल्ली का संस्थापक बताया जाता है। किसको? अनंगपाल को, ठीक है, दिल्ली का संस्थापक बताया जाता है। बाद में चौहान शासकों ने दिल्ली को अपने अधिकार में ले लिया, ठीक है। कौन शासकों ने? तो चौहान शासकों ने, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं। हाँ तो फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन आपके सामने, जेजाक भुक्ति प्राचीन नाम था। तो किसका नाम था? जेजाक भुक्ति जो है, जेजाक भुक्ति जो है यह बुंदेलखंड का प्राचीन नाम है। किसका? बुंदेलखंड का, ठीक है। जेजाक भुक्ति बुंदेलखंड का प्राचीन नाम था। चंदेल वंश के संस्थापक नन्नुक, कौन? चंदेल वंश के संस्थापक कौन थे? नन्नुक के पौत्र जय सिंह या जेजा के नाम पर यह प्रदेश जेजा भुक्ति कहलाया है। क्या कहलाया है? जेजा भुक्ति, ठीक है, बुंदेलखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुंड्रवर्धन भुक्ति अवस्थिति थी। तो दोस्तों पुंड्र, पुंड्रवर्धन भुक्ति की अवस्थिति कहाँ है? उत्तर बंगाल में, ठीक है। कहाँ पे है? तो उत्तर बंगाल में। प्राचीन काल में पुंड्रवर्धन भुक्ति उत्तर बंगाल के क्षेत्र में अवस्थित थी। कौन से क्षेत्र में? उत्तर बंगाल के क्षेत्र में, ठीक है, अवस्थित थी। और पाल चंद्र एवं सेन राजवंशों के युग में इसके क्षेत्राधिकार का विस्तार उत्तर बंगाल के बाहर भी था, ठीक है। सिर्फ उत्तर बंगाल नहीं कह सकते, उत्तर बंगाल के बाहर भी था, ठीक है। कब? लेकिन पाल चंद्र एवं सेन राजवंशों के युग में इसका क्षेत्राधिकार कैसा था? विस्तार तो उत्तर बंगाल के बाहर भी था, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, अगला क्वेश्चन है, विक्रमशिला नामक प्राचीन विश्वविद्यालय की स्थापना बंगाल के किस शासक ने की थी? तो हर किसी को पता होगा, बहुत बार रिपीटेड क्वेश्चन है, विक्रमशिला के बारे में पूछ रहा है, धर्मपाल, ठीक है, तुरंत टिक करिए धर्मपाल, ठीक है। विक्रमशिला के प्राचीन बौद्ध विश्वविद्यालय की स्थापना बंगाल के पाल वंशीय शासक धर्मपाल, ठीक है, कौन? धर्मपाल ने, ठीक है, कब किया था? सात सौ तिरासी से आठ सौ बीस ईस्वी के टाइम पीरियड में, ठीक है, द्वारा की गई थी।
नालंदा विश्वविद्यालय के पतन के बाद यह बौद्ध धर्म कैसा, यह बौद्ध धर्म के प्रमुख केंद्र के रूप में विकसित हुआ, ठीक है, बौद्ध धर्म के। यह बिहार राज्य के भागलपुर में स्थित है। कहाँ पे स्थित है दोस्तों? तो बिहार राज्य के भागल, यह क्वेश्चन बना हुआ है ये सब जो है, इसलिए मैं इसको जो है इतना डिटेल में जा रहा हूँ। रीजन ये है ना दोस्तों, चार हेडलाइन देने का क्या मतलब है कि क्वेश्चन बना हुआ है। पहला तो एक आपके सामने है, ठीक है, विक्रमशिला नामक प्राचीन विश्वविद्यालय की स्थापना बंगाल के किस शासक ने की थी। अब यहाँ पे बंगाल लगा दिया, ठीक है, इस तरह से क्वेश्चन बनते, बनते हैं एग्जाम में। बंगाल के किस शासक ने की? धर्मपाल ने किया, ठीक है, स्थापना धर्मपाल ने किया। अब उसी में टाइम पीरियड भी पूछ सकता है कि धर्मपाल का टाइम पीरियड क्या था, तो सात सौ तिरासी से आठ सौ बीस टाइम पीरियड था, ठीक है। यह भी पूछ सकता है कि नालंदा जो है यह कौन से धर्म से संबंधित था, तो बौद्ध धर्म से, ठीक है। नालंदा बात कर रहे हैं, विक्रमशिला, ठीक है। यह भी पूछ सकता है कि यह कौन से धर्म से संबंधित था, तो बौद्ध धर्म से संबंधित था। या बिहार, या कहाँ पे, यह क्वेश्चन तो आया हुआ है कि यह किस राज्य में स्थित है, कहाँ पे स्थित है, तो यह बिहार के, बिहार राज्य के भागलपुर में स्थित है। कहाँ पे? भागलपुर में स्थित है, ठीक है। बारह सौ तीन ईस्वी में बख्तियार खिलजी ने इस विश्वविद्यालय को नष्ट कर दिया था। कौन? बख्तियार खिलजी ने, ठीक है। कब? बारह सौ तीन ईस्वी में। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों, आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन होगा, ठीक है, आखिरी क्वेश्चन पे चर्चा करते हैं। तो ये आपके सामने है लास्ट क्वेश्चन, राष्ट्रकूट साम्राज्य की नींव किसने रखी? काफी अच्छा क्वेश्चन है, अभी पूछ रहा है राष्ट्रकूट साम्राज्य की नींव किसने रखी। तो दोस्तों राष्ट्रकूट साम्राज्य की नींव जो है यह दंती दुर्ग, दुर्ग ने रखी, ठीक है। राष्ट्रकूट वंश की स्थापना सात सौ छत्तीस ईस्वी में, क्या टाइम पीरियड था? सात सौ छत्तीस ईस्वी में दंती दुर्ग ने की, ठीक है। किसने की? दंती दुर्ग ने की। उसने मान्य खेत को अपनी राजधानी बनाई। किसको? मान्य खेत को, ठीक है, मान्य खेत को उसने अपनी राजधानी बनाई। और दंती दुर्ग के बारे में कहा जाता है कि उज्जैनी में उसने हिरण्य हिरण्यगर्भ, ठीक है, यज्ञ करवाया। इसका मतलब क्या है कि जो दंती दुर्ग रहता है इसके बारे में ऐसा बताया जाता है कि उज्जैन में उसने जो है एक महादान यज्ञ कराया था। क्या कराया था? महादान यज्ञ कराया था, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों, इसके साथ साथ मैं चाहूँगा कि जो लास्ट वीडियो में हम लोग क्वेश्चन पूछा था मैंने आपसे, उस क्वेश्चन को आप लोग देख लीजिए, ठीक है। उसका आंसर क्या होगा, आ, कुछ लोग ने रिप्लाई भी किया है और सही आंसर किया है, ठीक है। राष्ट्रगीत का उर्दू में अनुवाद किसने किया था? तो आरिफ मोहम्मद खान ने किया था। किसने किया था? आरिफ मोहम्मद खान ने किया था। दोस्तों इसके साथ साथ मैं आप लोग को ये चीज़ बताना चाहूँगा कि जो है यह जो क्वेश्चन है या जो है इसके बारे में मैंने इसको पहले भी पढ़ा चुका हूँ जीएस के डोज में, ठीक है। और इसके साथ साथ जो है मैं इसको जो है राष्ट्रीय प्रतीक एवं चिन्ह के बारे में जब पढ़ाया था, मैंने एक टॉपिक बनाया था, उसमें भी मैंने इस चीज़ के बारे में पूरा डिटेल में डिस्कस किया है, ठीक है। तो अगर किसी को देखना हो राष्ट्रीय प्रतीक एवं चिन्ह, ठीक है, बहुत अच्छी तरह से मैं कवर किया हूँ इसको, ये टॉपिक आप लोग देख लीजिए, ठीक है। स्टैटिक जीके के पोर्शन में होगा, प्लेलिस्ट में जाइए यूट्यूब पे एग्जाम ट्रेंड के प्लेलिस्ट में जाइए और राष्ट्रीय प्रतीक एवं चिन्ह के जो है नाम से जो है हमारा प्लेलिस्ट में होगा, ठीक है। उस टॉपिक को उठाइए और उसको देख लीजिए, उसमें बहुत अच्छी तरह से मैंने जो है पूरे राष्ट्रीय प्रतीक जितने भी टोटल चिन्ह हैं और जो भी झंडे से क्वेश्चन बन सकते हैं या जो झंडे की लंबाई चौड़ाई जो भी है, ये सब सारी चीज़ें मैं उसमें कवर किया हूँ, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, आप लोग लास्ट ये क्वेश्चन नोट कर लीजिए, इसको आप लोग को कमेंट बॉक्स में जो है रिप्लाई करना है कि इसका सही आंसर क्या है। क्वेश्चन है, प्रथम देश जिसने महिलाओं को वोट देने का अधिकार दिया था, ठीक है। तो आप लोग को बताना है कि वह पहला कौन सा देश है जिसने महिलाओं को वोट देने का अधिकार दिया है, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग ढूंढिए और जिसको आता है वो भी रिप्लाई करे, जिसको नहीं आता है वो ढूंढ के करे, ठीक है। तो दोस्तों ज़रूर से रिप्लाई करिए कमेंट बॉक्स में, इससे आप ही का फायदा होगा। कम से कम इसी बहाने आप एक क्वेश्चन ढूंढोगे, किताब खोलोगे, कुछ पढ़ने को मिलेगा, एक आंसर याद होगा, ठीक है। तो बहुत से प्रॉफिट है, ठीक है। तो यह बताइए हमें ढूंढ के कि प्रथम देश जिसने महिलाओं को वोट देने का अधिकार दिया था, ठीक है। और किसी को इसके बारे में एक्स्ट्रा जानकारी हो तो वह उसको भी बता सकता है कमेंट बॉक्स में, ठीक है दोस्तों। तो इसी के साथ साथ यह वीडियो समाप्त होता है। अगर आपको ये चैनल पसंद आ रहा हो तो चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए, ठीक है। और इसके साथ साथ दोस्तों मैं कहना चाहूँगा कि हमारा एक और चैनल है study 91। अगर किसी को जीएस detail में पढ़ना है, बिल्कुल detail में पढ़ना है, तो वह यहाँ पे जा सकता है, इस चैनल को सब्सक्राइब करे और बिल्कुल detail में जीएस को पढ़ सकता है, पूरे जीएस के किसी भी टॉपिक को, ठीक है। बाकी अगर किसी को मैथ पढ़ना है तो उसके लिए है फोर जी मैथ्स, ठीक है। ये हमारा नया चैनल है फोर जी मैथ्स, इससे जो है वह मैथ और रीजनिंग के सारे टॉपिक सॉल्व कर सकता है इजीली। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू सो मच।